Hello everyone, welcome back to Pharmacy Classes. आज हम लोग इस वीडियो में physical pharmaceutics सेकेंड के अंदर Colloidal Dispersion में स्टडी करने वाले हैं peptisation के बारे में। इसके पिछली वाली वीडियो में हमने discuss किया था प्रॉपर्टी ऑफ colloids के बारे में। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है, ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। इन सब के साथ ही अगर peptisation पे आपको हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से जाकर उस नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। ये नोट्स बिल्कुल फ्री है, आपको किसी प्रकार की पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। उसके बारे में स्टडी करेंगे। Peptisation एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें हम फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट लेते हैं एवं उसको कन्वर्ट कर देते हैं कोलाइडल फॉर्म में, जब हम उसमें स्मॉल अमाउंट में इलेक्ट्रोलाइट ऐड करते हैं। तो आइए अब हम इसको एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। जब हमने फेरिक हाइड्रोक्साइड में ऐड किया फेरिक क्लोराइड तो हमारे कोलाइडल सोल का फॉर्मेशन हुआ। यहाँ पे जो हमारा फेरिक हाइड्रोक्साइड है ये फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट होता है एवं जो फेरिक क्लोराइड है यहाँ पे ये इलेक्ट्रोलाइट का काम करता है। क्वेश्चन ये आता है कि हमने फ्रेशली प्रिपेयर्ड जो प्रेसिपिटेट है उसको क्यों लिया। इसका रीज़न ये है कि जो फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट होता है इसके पार्टिकल को हम इजीली अलग-अलग कर सकते हैं, अर्थात तोड़ सकते हैं। आप अपने डिस्प्ले पे इस diagram को देख पा रहे होंगे। इसमें जो हमारा ब्लैक कलर का पार्टिकल है ये फेरिक हाइड्रोक्साइड का पार्टिकल है एवं जब हम इसका रिएक्शन F E C L three अर्थात फेरिक क्लोराइड के साथ कराएं तो हमारे कोलाइडल सोल का फॉर्मेशन किया। आप देख पा रहे होंगे जो हमारा कोलाइडल सोल है अर्थात उसमें जो हमारा फेरिक हाइड्रोक्साइड का पार्टिकल है इसके सराउंडिंग, इस पार्टिकल के सराउंडिंग F E C L three plus का जो हमारा इलेक्ट्रोलाइट है ये अटैच हो गया है इसके सरफेस पे। जैसा कि मैंने आपको बताया जो हमारा फेरिक हाइड्रोक्साइड था ये फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट था और हमें इसे कोलाइडल सोल बनाने के लिए इसका रिएक्शन F E C L three के साथ कराना पड़ा। ये जो हमारा F E C L three था ये इलेक्ट्रोलाइट है, इसमें से F E C L three break करेगा और F E plus M C L three minus के रूप में निकलेगा और जैसे ही एफ ई प्लस निकलेगा यहाँ से ये आकर फेरिक हाइड्रोक्साइड के सरफेस पे अटैच हो जाएगा। आप देख पा रहे होंगे जो हमारा फाइनल कोलाइडल सोल का फॉर्मेशन हुआ है इसमें जो हमारा फेरिक हाइड्रोक्साइड का पार्टिकल है इस पार्टिकल के सरफेस पे इलेक्ट्रोलाइट के रूप में एफ ई प्लस आकर अटैच हो गया है, जिसके कारण ये जो हमारा पार्टिकल था फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट का फेरिक हाइड्रोक्साइड वाला, ये पार्टिकल अपने दूसरे पार्टिकल अर्थात एक फेरिक हाइड्रोक्साइड का पार्टिकल दूसरे फेरिक हाइड्रोक्साइड के पार्टिकल के कांटेक्ट में नहीं आएगा, क्योंकि इसके सरफेस पे हमने चार्ज डेवलप कर दिया है। आप देख पा रहे होंगे जो हमारा फेरिक हाइड्रोक्साइड का पार्टिकल है फ्रेशली प्रिपेयर्ड था, उसके सरफेस पर जैसे ही हमने इलेक्ट्रोलाइट के अर्थात चार्ज डेवलप कर दिया इलेक्ट्रोलाइट के मदद से, जिसके कारण एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल के कांटेक्ट में नहीं आएगा और ये कोलाइडल सोल का फॉर्मेशन किया। साथ ही ये जो हमारा फेरिक हाइड्रोक्साइड का पार्टिकल है जो कोलाइडल सोल का फॉर्मेशन कर लिया है, इस पार्टिकल को देखें तो इसके सरफेस पे जो एफ ई प्लस का जो चार्ज डेवलप हुआ है ये चार्ज कॉमन आयन इफेक्ट के थ्रू हुआ है। यहाँ पे क्वेश्चन ये आ सकता है कि Fe प्लस का ही चार्ज क्यों डेवलप हुआ, यहाँ पे सी एल माइनस क्यों नहीं आया इस फेरिक हाइड्रोक्साइड के पार्टिकल के सरफेस पे। इसका कारण है कॉमन आयन इफेक्ट। आप देख पा रहे होंगे इसमें जो हमारा फेरिक हाइड्रोक्साइड एवं फेरिक क्लोराइड में जो हमारा कॉमन आयन है ये फेरिक है, क्योंकि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे फेरिक हाइड्रोक्साइड में भी फेरिक है एवं फेरिक क्लोराइड में भी फेरिक है। ये कॉमन आयन इफेक्ट के थ्रू अपने सरफेस पे जो हमारा फेरिक हाइड्रोक्साइड है ये अपने सरफेस पे कॉमन आयन इफेक्ट के थ्रू ही फेरिक Fe प्लस को अपने सरफेस पे अटैच होने दिया। यही कारण है कि यहाँ पे Fe प्लस आकर अटैच हुआ, ना कि सी एल माइनस। आइए अब हम कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करते हैं peptisation प्रोसेस के लिए। इस peptisation प्रोसेस के लिए हमें सिर्फ फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट ही चाहिए। इसका कारण ये है कि जो फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट होता है इसका पार्टिकल एक दूसरे से टाइटली अटैच नहीं होते हैं, जिसके कारण हम इसे आसानी से अलग-अलग कर सकते हैं। इन सब के साथ ही peptisation प्रोसेस के लिए जो सेकेंड इम्पोर्टेंट टॉपिक है ये ये है कि जो हम इलेक्ट्रोलाइट ऐड कर रहे हैं ये एक्सेस अमाउंट में ऐड नहीं करना चाहिए। इसका कारण ये है कि जो इलेक्ट्रोलाइट का अपोजिट चार्ज है ये peptisation प्रोसेस में इन्वॉल्व नहीं है। अगर अपोजिट चार्ज का कंसंट्रेशन हमारे सिस्टम में इंक्रीज हो जाएगा तो ये पार्टिकल के सरफेस पे जो चार्ज हम लोग डेवलप कर रहे हैं इसको न्यूट्रलाइज कर देगा। और अगर फ्रेशली प्रिपेयर्ड पार्टिकल के सरफेस पे जो इलेक्ट्रोलाइट का चार्ज हम डेवलप कर रहे थे अगर वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा, जिसके कारण जो हमारा पार्टिकल है वो एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल से दूर नहीं जाएगा और एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल से टाइटली अटैच हो जाएगा और प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन कर लेगा, जिससे हमारा कोलाइडल सिस्टम डिस्टर्ब हो जाएगा।